Welcome है गाइस आपका asli akhada podcast के एक और नए एपिसोड में। और आज का जो एपिसोड है वो बहुत ही मस्त होने वाला है। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ आयुष के साथ इसके बारे में बात करने के लिए। लेकिन उससे पहले गाइस आप सभी लोगों को बहुत बड़ा वाला thank you, क्योंकि तुम देखो हमने लगातार थोड़े एपिसोड्स का डाले, आप लोगों ने जो सपोर्ट दिखाया अपना, हम स्पॉटिफाई के ऊपर पूरे इंडिया में टॉप 50 पॉडकास्ट में आ चुके हैं। और रेसलिंग के अंदर तो भाई पता नहीं हम कौन से ज़माने से नंबर 1 है। और मैंने अभी रिसेंटली देखा कि हमारी जो रेटिंग है स्पॉटिफाई पे वो 2000 से ज़्यादा हो चुकी है, तो उसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत ज़्यादा thank you. Spotify पर हो तो फॉलो कर लेना, रेट भी ज़रूर करना। और गाइज अब आप कॉमेंट भी कर सकते हो एपिसोड में, और मैं कोई क्वेश्चन आपसे पूछ लूँगा, ठीक है, उसके नीचे आप अपना रिप्लाई कर सकते हो और उसको मैं देखूंगा ज़रूर। हो सकता है अपनी यूट्यूब वीडियो के अंदर फीचर कर दूँ। और बाकी अगर आप किसी और प्लेटफॉर्म पर देख रहे हो जैसे गाना, जियो सावन, पॉडकास्ट, तो हर जगह फॉलो कर लेना। प्रिफर मैं आपको बोलूँगा आप यही करो कि स्पॉटिफाई, क्योंकि वो काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है और हम चाहते हैं कि हम टॉप 10 में जल्दी से जल्दी आ जाएं। उसके लिए आप लोगों की जो मेहरबानी एंड सपोर्ट है वो चाहिए। आज के इस एपिसोड में विंस मैकमैन ने WWE बेच दी है, एंडेवर के पास जा चुकी है। मैंने अपनी वीडियो के अंदर अपने चैनल पर डिटेल में इसको डिस्कस नहीं किया, तो आज इसके बारे में सारी परतें खोलने वाले। आराम से बैठ जाओ। अगर आपके दिमाग में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है ना क्या चल रहा है, विंस के पास है कि नहीं है, क्योंकि विंस के पास अभी भी WWE के शेयर्स हैं, पावर भी है, तो सब कुछ हम लोग डिस्कस करेंगे, क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों किया, क्यों हुआ, और फ्यूचर क्या होने वाला है WWE का, ट्रिपल एच के हाथ में या फिर विंस मैकमैन के हाथ में। बहुत ज़्यादा लंबा इंट्रो हो गया। आयुष welcome है आपका भी हमारे साथ, मेरे को होस्ट। और सबसे पहले तो मैं इस सवाल से शुरू करना चाहूँगा आयुष से कि ये बिकने वाला मूव जो एंडेवर को बिका है वो बढ़िया था या फिर सऊदी अरेबिया के पास जाना अच्छा रहता, क्योंकि सऊदी अरेबिया एक अलग ही एक्सेप्शन नजर आ रहा था पूरे खरीदने वाले लोगों में से।
तो सबसे पहले मैं बोलना चाहता हूँ कि भाई फाइनली मेरी बारी आ गई बोलने की, मुझे अच्छा लग रहा है। <laughs> ऐसा लग रहा था कि आज पूरा रोहित ने कंट्रोल टेक ओवर, जैसे WWE पे अब टेक ओवर हो गया वैसे ही पॉडकास्ट पे take over.
<laughs>
But I think कि this is, मैं इसको इस तरीके से देखता हूँ कि अगर WWE बिकी है किसी एंडेवर नाम की कंपनी को, तो पर्सनल लेवल पे अगर मैं एज अ क्रिएटर यूट्यूबर हम बात करें अपने लेवल पे या फिर लोगों के जो कैजुअल व्यूअर्स हैं, I don't think किसी को कोई फ़र्क पड़ता है कि कौन WWE को ओन करता है उस पॉइंट तक, जब तक जो हम टीवी पे हर हफ्ते देख रहे हैं वो चीज़ बहुत बड़े तरीके से चेंज नहीं हो जाती। तो I don't think कि अब लोग सोचेंगे यार विंस मैकमैन का शेयर कम क्यों हो गए, विंस मैकमैन अमीर कम क्यों हो गया, या फिर अब WWE का स्टॉक क्यों नहीं रहा मार्केट में। I don't think viewers को उससे फ़र्क पड़ता है, पर सऊदी अरेबिया के पास जाना I think would have been worst WWE के लिए, क्योंकि एक रीज़न जो मुझे लगता है क्यों सऊदी अरेबिया ने वो डील नहीं करी वो ये कि वो चाहते थे पूरा 100% कंपनी को ख़रीद के प्राइवेट बनाना, पब्लिक नहीं private banana, and they did not want Vince McMahon involved. उनको था कि हम अपने तरीके से इसको चलाएंगे जैसे हमें चलाना है। मे बी उसको वो सऊदी अरेबिया में और ज़्यादा फीचर करते फॉर their own good. तो इस वजह से विंस मैकमैन ने ये डिसीजन लिया है कि भाई मैं भी पावर में हूँ कहीं ना कहीं, कंपनी जब तक पब्लिक रहेगी तो शेयर होल्डर्स रहेंगे, यानी कि कोई अपनी मनमर्जी नहीं चला सकता एक बंदा। I think for the company, क्योंकि इतने टाइम से WWE एक पब्लिक कंपनी बनी हुई है, रोहित I think कि एंडेवर के पास जाना is the better deal, और UFC के साथ मिल जाना जो ओवरऑल बनाता है इसको इतना बड़ा जायंट, जो भी ये नया नाम देंगे कंपनी को, मेरे हिसाब से एक अच्छा डिसीजन है फाइनेंशियली WWE के लिए।
ये सही है भाई, मैंने थोड़ा सा टाइम के लिया, तुमने तो अपनी जो सारा कमी पेशी है वो एक ही बार में पूरी कर दी। लेकिन मैं एक और छोटा सा सवाल मारूंगा आयुष तुम्हारे सामने, अगर तुमको गेस करना हो कि ट्रिपल एच का इंस्टेंट रिएक्शन क्या था ये जान के कि एंडेवर को बिक गई है, विंस मैकमैन के पास अभी शेयर कितना है वो भी हम डिस्कस करेंगे, तो इंस्टेंट रिएक्शन ट्रिपल एच का क्या होगा, what do you think?
मेरे हिसाब से ट्रिपल एच ना इस पॉइंट पे सब चीज़ों के लिए प्रिपेयर्ड हैं, because इतना कुछ हो चुका है पिछले 5 साल में WWE में, कोविड के टाइम पे थंडर डोम, ये सब चीज़ें, कि वो अडेप्ट करना ट्रिपल एच को अब पर्सनली I don't think उतना मुश्किल लगता है, अनलेस उनको ये बात पता है कि मैं जो कर रहा हूँ वो चेंज नहीं होगा फिर से। और अगर उनको कोई ये भी आके बोलता है भाई तुम अब क्रिएटिव के हेड नहीं रहे हो, I don't think Triple H, थोड़ा झटका लगेगा लेकिन इतना बड़े लेवल पे नहीं, क्योंकि अब जैसे रिसेंटली उनकी हेल्थ कंडीशन की वजह से उनको पीछे स्टेप करना पड़ा, तो इतने सारे इंस्टेंसेस हो चुके हैं रिसेंट टाइम में रोहित की ट्रिपल एच के लेवल पे जो बंदा है ना वो पर्सनली कोई I don't think इससे इतना बड़ा शौक उसे लगा होगा।
I think मैं भी इस बात से एग्री करता हूँ, क्योंकि वो होता है ना टूटा हुआ दिल और कितनी बार टूटेगा, तो वो वाली हालत ट्रिपल एच के साथ हो गई है। <laughs> लेकिन आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि जो WWE है वो बिकी है, कंबाइंड एंडेवर ने खरीदा है, क्योंकि UFC उनके पास ऑलरेडी थी, और WWE और UFC को मिला के ये दोनों $21 बिलियन पे आते हैं, और WWE की इसमें जो वैल्यू है वो $9 बिलियन है। एक इंटरेस्टिंग मूव मुझे यहाँ पे ये लगा आयुष की WWE और UFC को आपस में चिपकाने की कोशिश की गई है एंडेवर की तरफ से, क्योंकि दोनों अगर देखा जाए तो अपनी अपनी फील्ड में अलग अलग स्पोर्ट है, एक स्पोर्ट्स एंटरटेनमेंट है और एक तरफ कॉम्बैट स्पोर्ट हो तो भाई रियल उस थिंग के अंदर आ जाता है। तो ये कुछ मैंने अभी सोचा जैसे अभी बोलते बोलते कि कुछ अलग सा नहीं है कि मतलब दोनों तो अलग अलग हैं, ये एक तरफ कंबाइंड वाली टर्म क्यों आ रही है इसमें?
I think कि मेन जो रीज़न रहा इसको मर्ज करने का वो ना तो WWE का था ना फिर UFC का, वो एंडेवर का था, क्योंकि जब वो देख रहे हैं कि भाई हमारे पास UFC जैसी कंपनी हम ओन करते हैं ऑलरेडी जिसकी वैल्यू 12 बिलियन के आसपास है, तो क्यों ना अगर हम WWE को भी ख़रीद लें तो जो दो बिगेस्ट हम कह सकते हैं कॉम्बैट स्पोर्ट्स या प्रोफेशनल स्पोर्ट्स जो रेसलिंग के हैं, जो सबसे ज़्यादा व्यूड हैं वर्ल्ड वाइड, एक ही कंपनी अगर उसको ओन करती हो तो उस कंपनी का पोर्टफोलियो यानी कि एसेट जो है उनके पास टोटल, उसके आसपास भी कोई नहीं आ पाएगा। अब जो वैल्यू रहेगी इस पर Rohit, I think I don't know कितना हम इसको डिटेल में बता सकते हैं, क्योंकि हम दोनों में से कोई यहाँ पे कोई CNBC का एम्प्लॉय नहीं रहा है, हमारी कोई फाइनेंशियल बैकग्राउंड नहीं है, बट I think कि मैं इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि एंडेवर ने इतना बड़ा एसेट जो बनाया है वो सिर्फ ये देख रहे हैं कि भाई हम इस इंडस्ट्री में इतने सालों तक आगे लीड करेंगे कि अगर अभी हमको इतना पैसा लगाना भी पड़ा WWE खरीदने में तो वो बहुत जल्दी वापस चुक जाएगा। क्योंकि अब क्या करेगा कोई, अगर कोई कंपटीशन में आ रहा है तो क्या कोई कंपनी ऐसी क्रिएट कर सकता है जो UFC और WWE की कंबाइंड वैल्यू से भी ऊपर हो?
बिल्कुल, यहाँ से <clears throat> मतलब जो मुझे समझ में आया वो ये है कि कंबाइंड और मर्जर करके जो भी हुआ ये, इससे जो है ना वाट ज़्यादा पड़ेगा आपकी। अरे भाई एंडेवर के पास इतने तगड़े दो हैं। और आयुष अभी हमको ये भी बताया कि खुद CNBC के साथ जो भी स्पोक पर्सन थे उन्होंने ये कहा था कि 4 से 6 महीने के अंदर एक न्यू नेम के साथ स्टॉक मार्केट में लिस्ट होगी UFC और WWE मिला के, क्योंकि अभी WWE world wrestling entertainment blah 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 करके कुछ है, UFC उस नाम से या फिर जो भी है, अभी कंबाइंड होंगे। तो यानी इसको एक साथ दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, यानी कि हम एक साथ हैं। वो कुछ ऐसे ही है कि जैसे हमने बचपन में भी पढ़ा था कि ज़्यादा लकड़ियों को एक साथ तोड़ेंगे तो फिर इसको तोड़ने में मुश्किल होगी, एक आसानी से टूट जाती है। तो अपना जो वैल्यू है, अपना जो स्टेटस है, उसको भी बढ़िया दिखाने के एंडेवर ने ऐसा किया है। और जहाँ तक आयुष का सवाल है कि कोई और है ऐसा जो कर सकता है, तो भाई देखो, जब ये एंडेवर और ये डेना वाइट ये सब ने इस कंपनी को उठाया था तो ये $4 बिलियन के पास थी, और अब इसकी वैल्यू जैसे आयुष ने बताया तो $12 बिलियन है। WWE के केस में भी लोग ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आज से 10 साल बाद पता नहीं किस वो ऊंचाइयों पर लेकर जाएंगे, लेकिन क्या उस ऊंचाइयों तक ये कंपनी पहुंच पाएगी? क्योंकि लेटेस्ट जो चीज़ मुझे पता चली है वो ये है कि विंस मैकमैहन WWE में अपनी हिस्सेदारी रखते हैं। आयुष, मेरे को सच में ऐसा लगा था कि जब WWE company बिक जाएगी इसका मतलब कि विंस ने बेची, वो चले गए छुट्टियों पे और उसके बाद वो बैठे हुए अपने बीचेस पे ऐसा अपनी टांगे फैला के। लेकिन यहाँ पे तो भाई 18% स्टेक्स अभी भी विंस मैकमैहन के पास हैं WWE के बिकने वाले मूव के बाद भी, ये मुझे पता चला। और मेरे लिए ये अजीब है कि बिक गई लेकिन विंस मैकमैहन के पास अभी भी जो शेयर्स है वो है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि मेजोरिटी जो पावर है वो विंस मैकमैहन के पास है। मुझे याद है लास्ट टाइम जब मैंने बताया था तो I think 50% से अबव, I think 50 के आसपास विंस मैकमैहन के पास जो थी ना वो डिसीजन मेकिंग वाली पावर थी, लेकिन अब वो माइनर में आ चुके हैं और वो डिसीजन नहीं ले सकते। तो सबसे पहले तो इसके ऊपर क्या थॉट है?
I think कि
यस,
सबसे मतलब मैं बोलूँगा कि विंस मैकमैहन ने 2 साल का एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट साइन करा एंडेवर के साथ, जो कि दिखावट है। I don't think कि वो 2 साल बाद विंस मैकमैहन को निकाल देंगे, बट वो जो पावर है वो अरी इमैनुअल के पास है, जो ओन करते हैं, जो CEO है एंडेवर के, कि विंस मैकमैहन को अगर वो चाहें वो 2 साल बाद कॉन्ट्रैक्ट ना दे तो विंस मैकमैहन सिर्फ एक चेयरमैन ऑफ the board की तरह रहेंगे, लेकिन वो एग्जीक्यूटिव चेयरमैन नहीं रहेंगे एंडेवर के, वो वहाँ पर सर्व नहीं कर सकते। बस उनके पास कुछ परसेंटेज ऑफ स्टॉक है जो कि उस कंपनी का उनको मिलेगा जो नई कंपनी बनेगी। लेकिन रोहित, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है खुद विंस मैकमैहन।
क्या हम ये कभी सोच सकते हैं कि विंस मैकमैहन इतना टाइम लगा के सारा WWE को, निक खान को ला के पता नहीं क्या क्या स्टेप्स लिए हैं पिछले कुछ सालों में, कि वो उनका मूड था कि हाँ बस भाई WWE बेचूं और मैं पैसा लेके निकल जाऊं? Never. I think Vince McMahon एक ऐसा बंदा है जो पावर में ना रह के बिल्कुल, मतलब भाई हम कहते हैं ना जिसे पागल हो जाता है, अगर वो पावर में नहीं है, is basically greedy for power. और विंस जब तक उस रोल में अपने आप को देख सकते हैं वो तब तक है जब तक वो जिंदा है, and that is the truth. और अगर उनको सऊदी को कंपनी बेचनी होती तो वो एक रात में वही डील करते हैं, साइन, पैसा लेते हैं, and WWE was sold. लेकिन अरी इमैनुअल के साथ 20 साल से ज़्यादा का उनका रिलेशनशिप है, तभी वो इतना ईजी हो गया उनके लिए कि भाई मैं किसी तरीके से पावर में भी रहूँगा, यानी कि WWE के फ्यूचर में मेरा इनपुट रह सकता है, और अभी भी जो सबसे ऊपर रहेगा WWE में वो मैं ही हूँ, भले ही मैं अब उसे ओन नहीं करता हूँ, उतने मेरे पास पैसे नहीं है, what doesn't matter.
अभी ये बात से विंस के बारे में और फ्यूचर के बारे में बात चल रही है, तो आयुष इंटरव्यू में विंस मैकमैहन ने तो ऐसा बोला कि भाई मेरे को क्रिएटिव प्रोसेस से ज़्यादा कुछ लेना देना है नहीं, जो बड़े डिसीजंस है वो मैं लूँगा और जो छुटपुट चीज़ें चल रही है उसके ऊपर मुझे पता भी नहीं है कि क्या चलेगा। और उन्होंने ये भी बोला था, इस बारे में हम बात ही कर रहे थे एपिसोड से पहले, कि वो मिस्टर मैकमैहन वाला कैरेक्टर नहीं लेकर आएंगे। लेकिन at the same time Vince McMahon ने रिटायरमेंट का भी ट्वीट किया था, बिजनेस को छोड़ने की भी बात करी थी। तो क्या विंस मैकमैहन के ऊपर हम यकीन कर सकते हैं और क्या हम इस बात को मान सकते हैं कि विंस मैकमैहन छोटे छोटे डिसीजंस तो बनाने देंगे ट्रिपल एच को, लेकिन जो सारा किया खरा होगा ट्रिपल एच का इतने महीनों का, एंड में जब उसका मेजर डिसीजन लेने की बारी आएगी तो सारा रायता फैला देंगे विंस मैकमैहन? मुझे तो ऐसा पूरा होने का चांस लग रहा है।
बिल्कुल ऐसा ही होने वाला है। और I think कि कोई अगर ये बोल रहा है कि ट्रिपल एच का डिसीजन था सिर्फ रोमन रेंस को रिटेन कराना है रेसलमेनिया, उस बंदे को पता नहीं है कि विंस मैकमैहन है कौन, क्योंकि कौन ये सोच सकता है। Because अगर हम रोमन रेंस को देखें, ट्राइबल चीफ को देखें, वो जब स्टार्टिंग हुई थी that was Vince McMahon. Vince McMahon ने अप्रूव किया था कि Roman Reigns is going to turn heel. तो अब इस पॉइंट पे क्या ऐसा लगता है कि विंस जाके बोलेंगे हाँ भाई मेरी बनाई हुई चीज़ के साथ कुछ ऐसा हो रहा है और मैं उसमें कुछ बोलूँ भी ना, इम्पॉसिबल। ठीक है भाई तुमने अच्छी स्टोरी लाइन करी ट्रिपल एच, बहुत बढ़िया तुम कर रहे हो टेलीविजन में, मुझे सब पसंद आ रहा है, बट ये मैच रोमन रेंस नहीं हारेगा रेसलमेनिया में। ट्रिपल एच कहेंगे okay because he has to say okay. और I think कि वही वाली बात है कि विंस को काइंड ऑफ उन चीज़ों से ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि वो भी चाहते हैं कि अगर ये पार्टनरशिप हुई है एंडेवर के साथ तो WWE का जो राइज है वो ऊपर होना चाहिए और ज़्यादा ग्रो होनी चाहिए कंपनी, क्योंकि I don't think Vince can see WWE destroyed या डिक्लाइन, या फिर कहते हैं ना भाई WWE ख़त्म हो गई, I don't think हमने लाइफ टाइम में विंस वो देख पाएंगे। तो उस वजह से उनको है कि भाई जो मैं कर सकता हूँ जो फाइनेंशियली इम्पैक्ट करेगा डायरेक्टली WWE पे, उसमें तो भाई मेरा हाथ होना ही चाहिए। I don't know कि कितना हमको फ़र्क दिखेगा on regular TV? Because Rohit, right after WrestleMania जो रॉ हुई उसमें तो विंस मैकमैहन ने भाई बोला कि स्क्रिप्ट वगैरह भी चेंज की, पर फिर उसके बाद उनका इम्पैक्ट है नहीं किसी शो पे। तो कहीं ऐसा तो नहीं था एक बार ट्राई करके देख रहे हैं भाई, अगर कुछ ज़्यादा बुरा रिएक्शन आया तो कुछ टाइम के लिए पीछे हो जाऊँगा।
लेकिन वही बात है ना कि विंस मैकमैहन क्या कभी मानेंगे कि मैंने ये एक गलत बुक किया तो भाई फैंस का गलत रिएक्शन है? वो बोलेंगे मैंने सही बुक किया, फैंस ने गलत रिएक्ट किया, इनको नॉलेज नहीं है। क्योंकि इतने पिछले सालों से हम लोग यही देख रहे हैं, विंस मैकमैहन कभी ये मानते नहीं कि उन्होंने कुछ गलत किया है। इवन वो वाली चीज़ भी है कि चाहे अंडरटेकर की स्ट्रीक टूटने वाला मूवमेंट हो या बैक स्टेज कोई भी ऐसी बड़ी चीज़ हो जहाँ पर विंस मैकमैहन का डिसीजन चेंज होता हो या बदलता हो, तो उसको कोई भी नहीं चेंज कर सकता, उसके ऊपर कोई भी ये नहीं कह सकता कि अब ये नहीं होगा। बट अभी क्योंकि कंपनी बिक गई है तो क्या एंडेवर के जो मतलब बंदे हैं, क्योंकि WWE ने पूरी सॉरी एंडेवर की पूरी एक टीम है जो कि उन्होंने पिक किया, जैसे कि डेना वाइट प्रेसिडेंट है UFC के, निक खान प्रेसिडेंट भी हैं WWE के, फिर इसमें स्टेफनी मैकमैहन का अभी सिर्फ शेयर है, ये हमको पता चला है, ट्रिपल एच को क्रिएटिव हेड का रोल दिया है। तो क्या ऐसा है कि विंस मैकमैहन ये देख रहे हैं बैठ के, क्योंकि बताने वाला कौन है फिर उन्हें? और मुझे और ट्रिपल एच के बारे में मैं एक बात बोलना चाहूँगा कि मुझे आयुष ऐसा लगता है कि ट्रिपल एच के अलावा कोई और भी बंदा होता ना, वो छोड़ के भाग लेता कंपनी। वो कहता क्या पागलपंती है, क्यों मेरे सिर पे कोई बंदा इतना चढ़ के नाच रहा है। वो तो ट्रिपल एच का मुझे लगता है पेशेंस लेवल बहुत ज़्यादा है।
I think कि ट्रिपल एच is family. अब वो जाएंगे भी तो कहाँ जाएंगे भाई, क्योंकि स्टेफनी से शादी कर ली है, अब तो विंस से बच नहीं सकते पूरी ज़िंदगी। I don't think that is possible. और फिर उसके बाद ये भी बोलना पड़ेगा कि ट्रिपल एच का जो पैशन है WWE के लिए एज अ सुपरस्टार जो था और अब एज अ क्रिएटिव या फिर जो उसको रन करने का बिजनेस माइंड है, वो एक ऐसे लेवल पे है कि उसको कोई मैच नहीं कर सकता, क्योंकि हमें वो दिखता नहीं है, लेकिन behind the scenes Triple H का स्केड्यूल बहुत सारे रेसलर से भी बेकार है भाई। हमेशा कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं जा रहे हैं, मीटिंग्स में ही हैं, पूरे 24-24 घंटे कुछ ना कुछ प्लानिंग चल रही है। तो that is what he has to do, और उससे उनको प्यार है तो वो भी अब उससे बहुत ज़्यादा अटैच हो चुके हैं। बट विंस के बारे में रोहित, मैं ये बोलूँगा कि हमें याद करनी चाहिए वो सारी चीज़ें जो विंस ने पहले बोली थी कि ऐसी होंगी और फिर वैसी नहीं हुई। एरिक बिशॉफ और पॉल हेमन को कंट्रोल दे दिया गया था रियल में, और कितना टाइम लगा था विंस को वापस आके बोलने में कि भाई ये सब बेकार है, अब ब्रूस प्रिचर्ड करेगा दोनों रॉ और स्मैकडाउन। और Bruce Prichard we know is Vince McMahon's puppet, जो इतने सालों से WWE में है। फिर उसके बाद विंस मैकमैहन ने बोला मेरे अगेंस्ट एलिगेशंस लगे हैं, मैं रिटायर हो गया हूँ, और विंस मैकमैहन वापस आ गए भाई 8 महीने में, 6 महीने में, और कह रहे हैं कि अब तो मैं हूँ पर एक बैक स्टेज रोल में हूँ। फिर अब धीरे धीरे क्रिएटिव के पास आए और WWE बिकी, और रूमर्स ये कह रहे थे कि Vince is only back to sell the company, पर विंस ने तो कंपनी बेच के भाई अपने आप को वापस एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बना दिया। तो जब भी हम बात करेंगे ना कि विंस ने ऐसा बोला ये होगा या नहीं, तो I think ज़्यादा चांसेस है कि वो नहीं होगा। और जब उनसे पूछा गया था कि तुम क्या क्रिएटिव को अब लीड करोगे, वो कह रहे येस एंड नो।
उसका क्या मतलब हुआ भाई, yes and no?
<laughs> I think जितना मैंने उस चीज़ को देखा, मेरे ख्याल से विंस मैकमैन का येस कहने का मतलब था कि अगेन जो बड़े डिसीजंस होंगे उसमें वो इन्वॉल्व होंगे, और नो कि यार छोटी छोटी चीज़ों में कोई चुल नहीं होगी। जैसे एग्जाम्पल के लिए, ताकि आप लोग समझ पाओ, रेट्रीब्यूशन वाली चीज़ है, अगर आज के टाइम में वो चीज़ बुक हो तो उस पर विंस मैकमैन का कंट्रोल नहीं होगा, वो ट्रिपल एच का कंट्रोल होगा। लेकिन जब बात आएगी कि भैया रेसलमेनिया 34 में ब्रॉक लेसनर को जीतना है या फिर रोमन रेंस को जीतना है, जब वैसा डिसीजन होगा तो फिर वो विंस मैकमैन के हाथ में होगा। मुझे इतना समझ में आया। बट वो ये विंस मैकमैन किसी के सगे नहीं है, वो अपनी बातों के बिल्कुल भी है ना उसके ऑपोजिट काम करने के लिए जाने जाते हैं, तो मैं इतना बिलीव नहीं करूंगा उनके ऊपर। लेकिन मैं आयुष, मैं ये भी पूछना चाहूँगा कि आप इस बात से एग्री करोगे या फिर नहीं कि विंस मैकमैन का जो थोड़ा सा भी ये चेंज हुआ है या फिर जो कंपनी बिकी है, इससे उनके शोज पर क्या बुकिंग होने वाली है, कैसे शो चलेगा, पहले के कंपैरिजन में तो बहुत कम मुझे लग रहा है कि उनका रोल होगा। और जब उनको लगेगा कि ये वाला शो तो मैं ही करूंगा, क्योंकि उनको पता है रॉ आफ्टर रेसलमेनिया इस शो को लोग याद रखेंगे, उनको लगता है कि कोई मेजर चीज़ है तो उसमें आके एकदम से आके धमक के बैठ जाएंगे और फिर कोई कुछ नहीं कर सकता। ये मेरा मानना है अगर मैं एक प्रिडिक्शन करूँ विंस मैकमैन के बारे में आगे के लिए।
I think कि सबसे बड़ी लोगों की जो हम कहते हैं ना गलत फहमी है वो ये है कि वो विंस को जब हम कुछ बोलते हैं ना तो उनको लगता है तुम कैसे इस बंदे को बोल सकते हो जिसने सब कुछ बनाया ही क्रिएटेड। पर लोग ये भूल जाते हैं कि भाई हम ये बात नहीं कर रहे हैं कि विंस किसी लायक नहीं था कभी, या फिर उसकी कोई हिस्ट्री या फिर उसकी जो पूरी मतलब हम कह सकते हैं लेजेंड वो है वो अब एग्जिस्ट नहीं करता है। लेकिन हर किसी बंदे का एक पॉइंट आता है कि उसके बाद उसे स्टेप डाउन करना पड़ता है, because Vince के जो आइडियाज़ उनके दिमाग में उनके लिए अच्छे हैं वो करंट टाइम में काम नहीं करते हैं। अगर हम बात करें कि क्या उनका जो स्टेप्स हैं वो आगे काम करेंगे, क्या वो अच्छे से अब क्रिएटिव बुक कर सकते हैं, I think जो सबसे बड़ा हमें प्रूफ दिखेगा वो होगा ड्राफ्ट में। और अभी I think कुछ घंटों पहले मैंने रिपोर्ट पढ़ी है कि विंस मैकमैन की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं रहेगी ड्राफ्ट के अंदर, सब कुछ ट्रिपल एच करेंगे। लेकिन जब ड्राफ्ट खत्म होगा हम क्लियरली बता पाएंगे अगर कुछ हमें ऐसे मूव्स देखने को मिलते हैं कि ये तो भाई विंस मैकमैन का मूव है, और उसके बाद जो फ्यूड्स वहाँ से बनेंगी तो I think हम ये नहीं कह सकते कि विंस वापस आ गए हैं, सब कुछ विंस कर रहे हैं। पर वो बात बिल्कुल सच है कि अगर कोई major decision Triple H already ले चुके हैं लेकिन विंस मैकमैन को वो नहीं चाहिए, then triple H को अपना डिसीजन चेंज करना पड़ेगा। और उसमें I don't think कि ट्रिपल एच को भी ये बात पता है भाई, वो भी ये जानते हैं कि इससे पहले विंस से पूछ लो, मैं खुद क्यों डिसाइड करूं, क्योंकि ये तो भाई मेजर डिसीजन है। तो मे बी जो बड़ी फ्यूड्स के फाइनल डिसीजन है वो ऑलरेडी विंस के साथ बैठ के ही प्लान करे जाएंगे।
बिल्कुल यहाँ पे हम लोग सही सोचते हैं, बट हाँ थोड़ा सा मुझे ये लगता है कि अगर कोई ऐसा मामला होगा ना जहाँ पे विंस को लगेगा कि चलो ठीक है ये तो मेजर चीज़ है, मेरा इसमें इंटरेस्ट नहीं है, लाइक सुपरस्टार जैसे शिंस्के नाकामुरा, मुझे नहीं लगता कि विंस मैकमैन को कोई भी फर्क पड़ेगा कि शिंस्के नाकामुरा रिटर्न करके क्या कर रहे हैं, क्योंकि अब विंस मैकमैन इतना नहीं इन्वॉल्व होने वाले हैं। और हम इस बारे में इसलिए इतना बात कर रहे हैं कि ताकि आप लोगों को समझ में आए कि बात क्या है। लेकिन WWE company superstar से चलती है और जैसे ही विंस मैकमैन वापस आते हैं बैक स्टेज एकदम उठा पटक हो जाती है आयुष की अब क्या होगा, अब हमारे साथ क्या होने वाला है, ये गड़बड़ हो जाएगी। तो मैंने ये सुना था बैक स्टेज माहौल अच्छा नहीं है विंस मैकमैन के वापस आने के बाद का।
I think ये रिपोर्ट बहुत पुरानी हो चुकी है, बस वो डेट चेंज करके बार बार अपलोड करते हैं कि विंस वाज बैक स्टेज तो सबका मूड ऑफ हो गया, which is true. क्योंकि अगर आप सोचो भाई कि आप किसी ऑफिस में जाते हो रोज़, आपका काम वहीं पे है, और एक दिन आप गए और आपका पुराना बॉस जिससे आपकी बिल्कुल नहीं बनती थी वो वापस आ गया है, तो आप कैसे रिएक्ट करोगे? क्या आपका मूड अच्छा होगा? That is a simple answer. I think कि लोगों को आदत हो चुकी है अब ट्रिपल एच के अंडर रहने की, बहुत सारे रूल्स चेंज हो जाते हैं। अगर लोग जॉब करते हैं उनको पता है कि भाई हर मैनेजर के अंडर काम करना अलग चीज़ होती है बिल्कुल। तो अगर जिस चीज़ की आदत लग गई वो बार बार पुराने वाले मैनेजर पे जाती रहेगी तो भाई ऑब्वियसली माहौल तो ख़राब होगा ही, और लोगों को पता है कि डिज़ास्टर होगा, कि धीरे धीरे वो चीज़ें वापस आएंगी और फिर लोग अपने करियर के बारे में सोचने लगते हैं because their life depends on this company. लेकिन अगर विंस मैकमैहन ने कोई डिसीजन ले लिया है तो भाई तुम्हारी लाइफ या career doesn't really matter, because इतने सारे हमारे पास स्टार्स हैं, एक कल नहीं भी हुआ तो क्या फ़र्क पड़ता है। That is how a company is run. और जब कंपनी अपने बेनिफिट के लिए सोचेगी, जो कि सही बात है, तो जिनका नुकसान होता है वो सुपरस्टार्स हैं जिनको हम देखना पसंद करते हैं। पर फिर हम कहेंगे अब ब्रे वायट कहाँ है, क्या ब्रे वायट इतना बीमार है कि अभी तक वापस ही नहीं आ पाया? I don't believe that report कि Bray Wyatt is sick, that's why he was out of WrestleMania. क्या रोहित, कैसे ये पॉसिबल है? अब तो रेसलमेनिया को भी आधा महीना हो गया। क्या
मुझे इसके बारे में यही लगता है मतलब कि विंस मैकमैहन से ब्रे वायट को कुछ अलग ही परेशानी है, क्योंकि उनको <laughs> उनके जो किए कराए की मेहनत है बहुत बार उसके ऊपर पानी फिरा हुआ है। तो ये डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली लिंक्ड है सुपरस्टार विंस मैकमैहन से। एक लेटर उनके हाथ में आता होगा कि उनको पता चला कि उनके साथ ऐसा होने वाला है, वैसा होने वाला है, फिर वर्बली ट्रिपल एच उस बात को पहुंचाएंगे, लेकिन प्रॉब्लम्स में तो होंगे। आयुष, क्या ट्रिपल एच पूरे टाइम कंट्रोल में रहते? शायद हो सकता है मैं गलत सा सवाल पूछ रहा हूँ, बहुत ऑब्वियस इसका आंसर होगा, लेकिन ये मैं सिर्फ क्रिएटिवली बात नहीं कर रहा, मैं क्रिएटिव वे में भी और फाइनेंशियल वे में भी बात कर रहा हूँ। क्या अगर सिर्फ ट्रिपल एच कंट्रोल में रहते तो आने वाले 5 सालों में कंपनी का भला होता, या फिर अब क्योंकि विंस मैकमैहन इसमें इन्वॉल्व हो गए तो क्या अब फाइनेंशियल क्रिएटिवली मतलब क्या बैलेंस रहेगा? क्योंकि ट्रिपल एच के बारे में बहुत सारे लोग सोचते हैं कि यार ये क्रिएटिवली तो अच्छा कर सकता है जो NXT में हुआ है, लेकिन जब कंपनी को मुनाफा कमाना हो उसमें पीछे रह जाते हैं। तो क्या ये कॉम्बो अब सही है, या फिर आयुष प्रेफर करता है कि सिर्फ ट्रिपल एच ही चलाएं company?
I don't know कि बिहाइंड the scenes exactly क्या है जो हमें दिख रहा है या बताया जा रहा है। वैसी चीज़ें चलती हैं कि इस साल की जो रेसलमेनिया को बोला जा रहा है the most successful of all time, उसमें विंस मैकमैहन का कितना हाथ था वो हम बता नहीं सकते हैं। I think निक खान एक क्रूशल बंदा है जिसको लाया गया, he is very good. ऐसा मतलब मैं सोच सकता हूँ कि अपनी जॉब में इतने सारे स्पॉन्सर भाई, इतना सारा, लेकिन I don't think कि नेक्स्ट 5 साल एंडेवर के अंडर WWE को हम कंपेयर कर पाएंगे पिछले 5 साल WWE के, या फिर जो हो सकते थे अगले 5 साल विद ट्रिपल एच, because अब वो ऑटोमेटिकली बकेट इतनी ज़्यादा वैल्यू की हो गई है कि WWE उस स्टेज तक इंडिविजुअली एज WWE कभी अपनी पूरे लाइफ टाइम में भी नहीं पहुंच पाती, वो पॉसिबल ही नहीं था। तो अब WWE kind of एक कंपनी का पार्ट बन गई है, ना कि अपने आप में कंपनी है। तो फाइनेंशियली एंडेवर का काम है अब देखना कि क्या हो रहा है, और हमको मे बी बताया जाएगा कि WWE का क्या प्रॉफिट था, UFC का क्या प्रॉफिट था, बट मे बी जब एंडेवर के अपने वो अर्निंग्स कॉल होंगे तो उसमें सिर्फ बताया जाएगा कि ये जो नई कंपनी है इस नाम की, ये इसका रेवेन्यू है, ये इसका प्रॉफिट, और वो होगा बहुत ज़्यादा क्योंकि it is combined. अब उससे कितना WWE है, कितना UFC है, I don't think कि ट्रिपल एच हो या विंस मैकमैहन या निक खान, एंडेवर के बिना वो WWE को उस फाइनेंशियल चीज़ तक पहुंचा सकते हैं। I think Rohit, यहाँ से मैं एक सवाल पूछूंगा कि UFC हमने बहुत बार मेंशन तो कर दिया, लेकिन किस तरीके से लोगों को देखना चाहिए इस UFC वाले मर्जर को? क्या ये सिर्फ एक फाइनेंशियल मर्जर है? क्योंकि ये तो मैं ज़रूर बोल सकता हूँ कि मैं नहीं देखना चाहता कि ऑक्टागन के अंदर रोमन रेंस कॉनर मैकग्रेगर से लड़ रहे हैं और उसके बाद फिर कोई और UFC का फाइटर जो है रोंडा राउजी के साथ आके लड़ रहा है, क्योंकि ये एक अच्छा रेसलमेनिया मैच हो सकता है। I don't think ये वर्ल्ड्स कोलाइड वाली फीलिंग मुझे चाहिए, because ये दो अलग अलग स्पोर्ट हैं और बहुत सारे ऐसे फैंस हैं जो WWE पसंद करेंगे पर UFC नहीं, और उल्टा भी इसका ट्रू है। तो वो बोलेंगे कि हमारे स्पोर्ट की डिसरिस्पेक्ट है अगर ये बंदा जाके WWE में लड़ रहा है।
मेरे ख्याल से ये सवाल बनता है UFC और WWE के मर्जर से फाइनेंशियली क्या टीवी पे भी, प्रोग्रामिंग पे भी हमको इसका असर दिखेगा? तो भाई देखो, सिंपल सा आंसर जो आयुष ने दिया मेरे भी वही है यार, खिचड़ी सी पक जाएगी बहुत ज़्यादा, कि मतलब ऐसा लगेगा कि यार ये कंपनी तो अपनी अलग अलग डायरेक्शन में चलती है, ये एक दूसरे में क्यों घुस रहे हैं। ये ऐसा ही लगेगा कि ये मिले हैं या फिर इनका एक कोलैब है, ऐसा लगेगा कि दोनों क्रैश हो गए आपस में। क्योंकि मैं नहीं देखना चाहूँगा ऐसा। ऐसा नहीं है कि मैंने UFC बिल्कुल ही फॉलो नहीं करी, मैंने UFC पहले बहुत फॉलो करी है, अब भी अगर कोई ऐसा बहुत तगड़ा फाइट हो जाती है तो उसको देख लेते हैं, उस पर नज़र घुमा लेते हैं, लेकिन पर्सनली मैं तो ऐसा देखना नहीं चाहूँगा। मेरे ख्याल से ये इनका अलग अलग रहना ही सही है। और मैं एक्साइटेड हूँ इस चीज़ के लिए भी कि जब WWE अपनी अगली अर्निंग कॉल करेगी जो उनकी क्वार्टरली होती है, उसमें क्या क्या चीज़ें हमको पता चलेंगी, क्योंकि अब तो बहुत तगड़ा बवाल मचा है। और मैं इसके लिए भी मैं देख रहा हूँ कि अब क्योंकि WWE UFC को सेम जगह पर लिस्ट कर रहे हैं तो क्या साथ में होगी या फिर अलग अलग होगी, तो अच्छा रहेगा, मज़ेदार रहेगा ये देखना। अगर आपको सिर्फ WWE creative चीज़ें से फॉलो करता है तो मैं आपसे कहूँगा भाई जो बैकग्राउंड में चीज़ें चल रही होती है, बिहाइंड the scene जो चीज़ें चल रही होती हैं, उसके ऊपर भी नजर रखोगे तो बहुत सारी चीज़ों का आपको आइडिया लग जाएगा। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आज इस एपिसोड से भी आपको बहुत सारी बातें पता चली होंगी। हमने ना सिर्फ आपको फैक्चुअल चीज़ें बताई बल्कि क्या चीज़ें आगे हो सकती है वो भी शेयर किया। गाइस जाते जाते एक बार फिर से याद दिला रहा हूँ, स्पॉटिफाई पे फॉलो कर लेना, कमेंट जरूर करना जो भी आपको लगता है इस एपिसोड के बारे में, और प्लेटफॉर्म के ऊपर भी आप लोग सब कुछ कर सकते हो हमें, और मतलब फॉलो वगैरह कर सकते हो। और टॉप 50 से हमको टॉप 10 में आना है, जल्दी लेके आएंगे अगला भी एपिसोड। तब तक के लिए good bye and take care.